तो आज हम देखेंगे कि इसमें क्या क्या लगा होता है तो एक चिलर इस साइड में लगा हुआ है और दूसरा चिलर इस साइड में लगा हुआ है यहां पर इसका डिस्प्ले होता है यह इसका डिस्प्ले है और यह दो डोर के अंदर इसके मेंगनल कॉंटेक्टर कंप्रेसरों के फैन के मेंगनल कॉंटेक्टर और फैन के लिए और लोड लगी होती है तो मैं खोल के आप लोग को दिखा देता हूँ इस चिलर में इस चिलर में दो कंप्रेसर हैं और एक कंप्रेसर के लिए चार कड़णसर फैन लगे होए हैं तो यह चार कॉंटेक्टर जो है चार फैन के लिए एक कंप्रेसर के लिए और ये चार वाले कंटेक्टर दूसरे फैन के लिए दूसरे कंप्रेसर के जो चार कटंसर फैन उनके लिए ये फैन के ओर लोड लगी हुई है कि कभी भी कोई भी फैन खराब होता है तो ये ट्रिप हो जाती है सेफटी ब्रेक कार ओवरलोड तो जब भी किसी भी फैन के अमपेर ज्यादा हो जाए तो यह ट्रिप हो जाती है और फिर अपेर कार के दबारा इसको रिस्टार्ट किया जा सकता है इसके लाब फैन के कॉंटक्टर जो है यहां पे नीचे लगा हूँ है एक यह इसके अलावा यह इसका शेल है वैपुरेटर है फीट एक्सचेंजर भी इसको बोलते है यह एक लाइन के जरीए इसमें पानी आ रहा है और दूसरे यह वारी लाइन के जरीए वापिस जा रहा है ठंडा होके पानी का प्रेशर देखने के लिए गेज लगी होती है तो यह गेज लगी हुई है जिससे हमें बता चलता है कि पानी का जो प्रेशर है जो हो किस फ्लो से जो है पानी पाइपों में फ्लो रहा है यानि गूम रहा है किस सपीड से पानी जो है इसने बार पे गुम रहा है इसके अलावा एक टमप्रेचर मीटर लगा होता है जिससे हम देख सकते हैं कि पानी का अभी टमप्रेचर कितना है यह ब्लू लाइन आपको नदर आ रही होगी तो आठ नो तक अभी है इस लाइन के तुरू जो है एंट जो पानी शेल में एंटर हो रहा है उसका टमप्रेचर और उसका प्रेचर देखा जा सकता है और किस स्पीड से जो है शेल से बाएर जा रहा है पानी कितने बार पे बार पर जा रहा है कितने PSI पे इसंगेज के थमुश फ्रु। हम देख सकते हैंiman até घेज लगा हुई है इसके अरभा है यहांपे एक टंप्रेचर निवटर भी लगा हूए जिसके थम देख सकते हैं कि पानी कि तना ठंडा अो- yum कर्फ जा रहा है ये एक स्थक लगा हुआ है रेटरन लाइन में जो कि अगर पानी पंप यहां बंद हो जाए यहां पानी का प्रेशर कम हो जाए तो यह सिस्टम को बंद करवा दीता है इसके अलावा एक जो पानी के लिए अलेक्टरोनिक टंपरेचर सेंसर लगा हूआ है कि अगर डिस्प्ले पे शो करता है कि पानी का टंपरेचर जो है कितना है लीविंग का और यह एंटरिंग का यानि जिस लाइन से आता है उसका टंपरेचर भी शो करता है और जिस लाइन से वापस जाता है और वहां भी टंपरेचर उसका भी शो पानी का टंपरेचर जो है ड वव यह पम्परैसर सेंसर है एक आनेल जिससे पानी जिस पाइप से आ रहा है उसमें लगा हु पर गपर को शेण से ये इसका कंप्रेसर के प्रेजब पॉम्प है ये आइल को पूरे कंप्रेसर में सर्कुलेट करवाता है यह आइल टांजूसर है जो कि आइल पंप अगर हराब हो जाए किसी वज़ा से तो यह जो है का सिस्टम से कंप्रेसर को बंद करवा देता है ताकि अगर आईल प्रापर नागो में तो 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 यह दो ये तीन और चार चार हैड वाला कंप्रेसर लगा हुआ है और चारों को आपस में जाइंट करके ये चार जगा से इसको जाइंट करके और ये बिस चार्ज एक वाल लगा हुआ है यहां से ये प्रेशर जो है यहां से कंप्रेसर जो है हाई प्रेशर हाई टमपिचर गैस को कंप्रेस करता है ये एक टांजूसर लगा हुआ है जो के हाई प्रेशर के लिए लगा होता है किसी वज़ा से कडंसर फैन खराब हो जाएं या कोई भी किसी वज़ा से कडंसर में जो प्रेशर है वो हाई हो जा बोलते हैं यहां से गैस जा रही है यह देखें एक डंसर में यह दो क्ट अब इसके इसके लावा देख सकते हैं यह लाइन के साथ फिर यह पाइप भी आ रहा है यह भी कडंसर में जा रहा है इस चार कडंसर एक कंप्रेसर के लिए उज़ किये हैं यह कडंसर है कि वी टाइत बने हो했는데 बाहते हैं यह हैं एक कि अंदर की साहर। ऐ chemicals में है तो यह चार इक कंप्रेसर के लिए यूस किये गये हाँ इस प्रेसा Suj話 घ cleansing ॐगछा जाती है यानि गैस का टंप्रेशर हो प्रेशर का कडंसर फैन जो है वो ठंडा कर देते हैं गैस के तंप्रेचर को और प्रैशर को तो गैस जो आर लिक्वड फाम में आना शुरू हो जाती गा और फिर ये चारू कडंसर से एक एक पाइप निकला हुआ है जिसके थ्रू गैस जो है लिक्वड बानके फिर इचारू को एक पैलेकर यहां पर किसी वजह से कम्परेसर हमें हमें को इसको बंद करें अगर कैंश्य को बंद करना है है Marina फ़े देबाद ये GAS जा रहे ही है, GAS का πाइप, लो प्रेशर और लो तंप्रेچर लिकोड हर्म में इसलिटर यहां से फिल्टर एंड ट्राइर कोर सेल में जा रहे है, है कि यहां पर ट्राइर कोर लगे होआ है जो के मोस्टेर को और कोई भी पार्टिकल तो अगरा इसमें आ रोक लेते हैं और प्यूर जो गैस है उसको आगे स्प्लाई करते हैं यह एक सोलोनट वाल लगा हुआ है इसके इलावा यह तर्मोस्टेटिक एक्सपैंसिव वाल लगा हुआ है जो के गैस को एक शेल में सप्रे करवाता है और शेल में यह यह गैस यह अझाव ट्वीर हला है यह तो यह चुप में में ऊठनी हो जाती हैं और जब ये पानी और ट्यूब के बाइर की साइड में गोंग के दूसरी साइड से बाइर जाता है तो पानी ठंडा हो जाता है तो गैस जो है वो ट्यूब्पों से होके फिर ये सेक्शन पाइप के थूरू वापिस आ जाती है ये sectioned pipe आ रहा है ये वजला pipe है ये section pipe आ गया यहाँ पर सेक्सेन टाम दूसर लगा होता है कि एक तो ये ड्स्पले में section cut gas का pressure बताता है section pressure और दूसरा अगर gas leak हो जाए यहाँ कम हो जाए तो ये compressor को trip करवा देता है इसके इलावा यह एक section wall है जिसके through इसको हम बंद करके और यह वाली section line को यहां तक बलाग कर सकते हैं compressor में अगर कोई काम करना हो तो अलग करके काम कर सकते हैं इसके इलावा यह दो जो head है उन पर loading unloading लगा हुआ है इक यह यह वाला और एक यह वाला और इक यह वाल है इन दोनों पढ़ लोडिंग वाल नहीं है तो दो पर loading वाल है दो direct काम करते हैं और दिन अंद पने अन लोडिन पने लगे हैं SOLOD Rod वाल, लोडिंग, अनलोडिंग, सोलोनड वाल है, इसके इलावाँ चिलर में उपर कडंसर फैन लगया हूँ है, यह एर टाइप, एर कोल्ड, यह एर कोल्ड चिलर है, यानि कि इसके कडंसर को, एर के साथ ठंडा किया जाता है, कडंसर फैन भी आप लोग को दिखा देता ने साथ चिलर में दो कंपरेसर योज किये गये हैं, गाय चिलर में बस इतना ही कुछ होता है, यह गेट वाल लगे हूँ है, एक रिटर में, एक सप्लाइ में, अगर हमें यह शेल में जो पानी सर्कुलेट का रहा है, इसको बंद करना हो, तो यह दोनों वाल को बंद करके, कोई भी चीज, अगर गेज चेंज करने हो, याघ राने सर्कुलेट करना हो, गाय अगर मेरी चैनल को सब्सक्राइब ने किया, तो मेरी चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि मैं एस्लिए डेलेटीड वीडियो अप्लीड करता ही रहता हूँ, और बैल आईको बंद नेक्स वीडियो में हम लोग देखेंगे कि इसके पार्ट जो हैं वान बाई वान इसके पार्ट देखेंगे कि कैसे काम करते हैं और डिस्प्ले पर भी आप लोग को दिखा दूंगा तो गज वीडियो अच्छी लगे तो लाइक जरूर कर दिया करें थैंक्यू गाइज अला आप